Hindi medium academy में आप सभी का स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे kaksha 8 की जो प्रश्नावली 15.2 है इसका सॉल्यूशन, और इससे पहले की प्रश्नावली और इस चैप्टर की जो इंट्रोडक्शन वीडियो है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे उनके लिंक, तो वहाँ से देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो 15.2 के क्वेश्चंस हैं हम उनकी बात करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला सवाल है उसकी बात करते हैं। तो देखो यहाँ पे पहला सवाल है, इसमें बोला गया है निम्न बिंदुओं को एक वर्गीकृत कागज़ पर अंकित कीजिए और जांच कीजिए कि क्या वे सभी एक सरल रेखा पर स्थित हैं, ठीक है। मतलब क्या है कि जो ये बिंदु हमें दी गए हैं, जैसे पार्ट ए में तो ए बी सी डी ये चार बिंदु हैं, तो हमें ये देखना है अंकित करने के बाद कि क्या ये सरल रेखा पे है या नहीं है, ठीक है ना। इसी तरह से बी और सी। तो सबसे पहले बात करते हैं पार्ट ए की, ठीक है। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्स और वाई ये दोनों अक्ष बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ मैंने एक्स अक्ष बना लिया, यहाँ पे वाई अक्ष बना लिया, ठीक है। 1 2 3 4 इस तरह से प्लस वाला इधर और माइनस यानी ऋणात्मक इधर, फिर इसी तरह से ऊपर 1 2 3 4 ऐसे धनात्मक और नीचे ऋणात्मक, ठीक। तो ये एक्स और वाई अक्ष बन गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है कि जो हमारा पहला पार्ट है यानी कि यहाँ पर, ठीक है, ए, इसमें चार बिंदु दिए गए ना, ए है, बी है, सी है और डी है। देखो ए क्या है, चार कोमा जीरो। तो पहले देखते हैं जो ए है चार कोमा जीरो वो कहाँ पे आएगा। अब देखो यहाँ पर जो चार कोमा जीरो इसको हम कैसे पढ़ते हैं, जो पहला होता है ये एक्स होता है यानी एक्स निर्देशांक, और दूसरा होता है वाई निर्देशांक। जब भी आपको ये निर्देशांक इस तरह से दर्शाने होते हैं तो आपको एक बात याद रखनी होती है कि जो पहला है वो एक्स होगा, दूसरा वाई होगा। कभी ऐसा नहीं होगा कि पहले वाई आ जाए फिर एक्स आए, ठीक है। हमेशा इस बात का ध्यान रखना कि जो पहला निर्देशांक है वो एक्स होगा और दूसरा वाला वाई होगा। तो यहाँ पे पहले क्या है, चार, यानी एक्स निर्देशांक चार है, और फिर क्या है, जीरो, यानी कि वाई जो है वो जीरो है, ठीक है। तो ये अगर आपको बात समझ में आई तो अब देखो एक्स चार वाई जीरो, तो एक्स अक्ष पे चार देखो ये रहा, वाई जीरो है मतलब एक्स अक्ष पे ही ये रहेगा, ना ऊपर जाएंगे ना नीचे जाएंगे, ठीक है। वाई अगर कुछ होता प्लस में तो ऊपर जाते, माइनस में होता तो नीचे जाते, लेकिन क्योंकि वाई जीरो है तो मतलब ये एक्स अक्ष पे ही रहेगा। आपको एक बात याद रखनी है कि अगर y zero आता है और x zero नहीं है तो इसका मतलब है ये बिंदु x अक्ष पे स्थित होगा क्योंकि इसका y zero है, ठीक। तो ये पहली बात हो गई। ये कौन सा बिंदु है, चार कोमा जीरो, ठीक, यानी कि a। तो ये बिंदु हो गया a। निर्देशांक कितने हैं, x चार y शून्य यानी जीरो। अब बात करते हैं b की। b के निर्देशांक हैं चार कोमा दो, तो अब देखो ये जो चार कोमा दो, इसका क्या मतलब हुआ, पहला जो है यानी x वो है चार और दूसरा यानी कि y है दो, तो x पे चार y पे दो, तो x पे चार आ गए हम, y पे दो है, दो मतलब दो ऊपर जाओगे, है ना, यानी यहाँ पर, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको नजर आएगा कि भाई यहाँ से अगर हम x पे लंब डालेंगे तो चार पे मिलना चाहिए, y पे लंब डालेंगे तो ये दो पे मिलना चाहिए। ये मतलब होता है x चार y दो का, ठीक है ना। x पे लंब डालोगे तो कितना चार, यानी एकदम सीधा, और y पे एकदम सीधा डालोगे तो कितना दो, तो ये हो गया चार कोमा दो, ठीक। चलिए इस पॉइंट का नाम क्या था, पॉइंट बी, ठीक है, इस बिंदु का नाम क्या है बी, और निर्देशांक क्या है x चार है y दो है। चलो ठीक है, अब अगला क्या है सी, सी के निर्देशांक क्या है चार कोमा छः, यानी x चार है y छः है। चलो ठीक है, देख लेते हैं कहाँ पे आएगा ये। x तो चार है y छः है, मतलब छः ऊपर चले जाओगे, यानी यहाँ कहीं पे, ठीक है। x कितना चार, y कितना छः, ठीक है। D की बात करते हैं, D में क्या है x चार y दो दशमलव पाँच, x चार y दो दशमलव पाँच, यानी x चार है y दो दशमलव पाँच। देखो दो और तीन के बीच में यहाँ कहीं दो दशमलव पाँच होगा, यानी इस ऊंचाई पे, और x चार यानी यहाँ, यहाँ कहीं मिलना चाहिए, ठीक है। दोबारा अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये बिंदु कहाँ आएगा, यहाँ कहीं आएगा। x कितना चार, इसका नाम क्या है d, x चार y zero, ठीक है। यहाँ से अगर आप x को देखोगे चार मिलेगा, y को देखोगे तो दो दशमलव पाँच, यानी दो और तीन के बीच में मिलेगा, ठीक है। ये हो गया। अब हमसे क्या पूछा गया था कि भाई ऐसे अंकित कर लिया हमने, तो क्या ये सरल रेखा पे है या नहीं है, ठीक है। आपको एक बात याद रखनी है, आप जब ये बनाओगे तो ग्राफ पेपर पे बनाना, ठीक है, तब आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा ये चीज़ें। अभी तो ये थोड़ा इधर उधर हो सकता है क्योंकि मैंने ये रफली बनाया है, ठीक है ना, अंदाजे से। आप नाप नाप के एक एक सेंटीमीटर लोगे, और अगर आपके पास ग्राफ पेपर है तो नापना नहीं पड़ेगा, उसमें ऑलरेडी होता है वो, ठीक है ना, एक एक सेंटीमीटर का गैप। तो चलो अब देखो, अब इनको मिलाते हैं। जब आप इनको मिलाओगे तो ये एक सीधी रेखा पे ही है, ठीक है। ये कलर दिख नहीं रहा पूरा उस पर, तो दूसरा कलर ले लेते हैं। देखो जब आप इनको मिलाओगे तो यहाँ से क्या बनेगी, एक सीधी रेखा। तो हम बोलेंगे हाँ ये सरल रेखा में है, ठीक है। तो हम बोलेंगे हाँ ये बिंदु सरल रेखा में है, ठीक है, सरल रेखा पर है, ठीक है। तो ये हो गया इसका कौन सा हिस्सा, पहला हिस्सा यानी ए पार्ट। अब ए हो गया है, ए को भूल जाओ। अब बात करते हैं इसके दूसरे हिस्से की, यानी इसकी बी पार्ट की, ठीक है। उसके लिए मैं एक बार इनको मिटा लेता हूँ। अब देखो जो इसका बी पार्ट है, इसमें हमें चार बिंदु कौन कौन से दिए गए हैं, पी वन वन, ठीक है, पी कितना वन वन, क्यू कितना टू टू, और आर कितना है तीन कोमा तीन, और एस कितना है चार कोमा चार। तो दिखाते हैं, पहले पी कितना है एक एक, यानी कि एक्स एक वाई एक। यहाँ पे आप देखो अगर तो एक्स पे लंब डालोगे तो एक मिलेगा, वाई पे लंब डालोगे तो एक मिलेगा, यानी कि ये हो गया एक एक। फिर क्यू कितना है दो दो, एक्स दो वाई दो, यानी यहाँ कहीं आएगा, ठीक है। देखो ये एक्स पे दो वाई पे दो, ठीक। अगला बिंदु क्या है तीन तीन, यानी एक्स तीन वाई तीन, कहीं ना कहीं ये यहाँ मिलेगा, एक्स पे तीन वाई पे तीन, ठीक। फिर चार चार, यानी कि एक्स चार वाई चार, ये यहाँ कहीं मिलेगा, ठीक है। अब इनको अगर आप ऐसे मिलाओगे तो यहाँ पर क्या बनेगी, एक सरल रेखा ही तो बनेगी। ये पहला पॉइंट है P जो एक एक था, दूसरा पॉइंट है Q जो कि दो कोमा दो था, फिर ये है R जो कि तीन कोमा तीन था, और ये है S जो कि चार कोमा चार था, ठीक है। तो ये हो गया। तो आप पूछा है कि क्या ये सरल रेखा पे है, तो आप लिख देना हाँ ये सरल रेखा पे है, ठीक है। ये हो गया इसका बी पार्ट। अब बात करते हैं सी की। अब देखो जो इसका सी वाला हिस्सा है, इसमें हमें के एल एम एन ये चार बिंदु दिए गए हैं। के के निर्देशांक हैं दो कोमा तीन, एम का है पाँच कोमा तीन, ठीक है, एल का, ठीक है, पाँच कोमा तीन, एम का कितना है पाँच कोमा पाँच, एन का कितना है दो कोमा पाँच। तो पहले के की बात करते हैं, एक्स दो वाई तीन, यानी एक्स पे दो, एक्स पे दो वाई पे तीन, यहाँ कहीं आएगा, यहाँ से आप देखोगे एक्स पे दो मिलेगा वाई पे तीन मिलेगा, ठीक है, ये हो गया। अगला एल है पाँच कोमा तीन, यानी एक्स पाँच और वाई कितना, वाई तीन, ठीक है, एक्स पे आओगे पाँच मिलेगा, वाई पे आओगे तीन मिलेगा, ठीक है। अगला क्या है एम पाँच कोमा पाँच, ठीक है, पाँच यानी कि एक्स भी पाँच वाई भी पाँच। आप याद रखना ये पहला बिंदु क्या है के, ये है एल, ये हमने जो दिखाया ये है एम पाँच कोमा पाँच, फिर एन क्या है दो कोमा पाँच, एक्स दो वाई पाँच, ठीक है, ये कौन सा बिंदु है एन, ठीक है। तो देखो जो के शुरू में हमने दिखाया था वो क्या था दो कोमा तीन, यानी एक्स दो वाई तीन, फिर एल जो था वो पाँच कोमा तीन था, यानी कि ये पाँच कोमा तीन, फिर एम क्या था पाँच कोमा पाँच था, पाँच कोमा पाँच, फिर ये क्या था दो कोमा पाँच था, ठीक है। इनको अगर आप मिलाओगे तो एक चतुर्भुज बनेगा, यानी ये सीधी रेखा पे तो चारों नहीं है ना, मोड़ना पड़ रहा है, तो हम बोलेंगे ये सीधी रेखा या सरल रेखा पे नहीं है, ठीक है। तो ए बी सी ये तीनों हिस्से हो गए। अब बात करते हैं अगले प्रश्न यानी प्रश्न संख्या दो की।
अब देखो जो प्रश्न संख्या दो है इसमें बोला गया बिंदुओं दो कोमा तीन और तीन कोमा दो में से गुजरती हुई एक सरल रेखा खींचिए। मतलब हमें एक ऐसी सरल रेखा खींचनी है जो यहाँ से और यहाँ से इन दोनों बिंदुओं से होती हुई जाए। उन बिंदुओं के निर्देशांक लिखिए जिन पर यह रेखा x अक्ष और y अक्ष को प्रतिच्छेद करती है। और ये रेखा जब हम आगे बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं x को काटेगी, कहीं ना कहीं y अक्ष को काटेगी, ठीक है ना, y axis को काटेगी। तो हमें उसके निर्देशांक भी लिखने जहाँ पर ये काटती है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, x अक्ष और y अक्ष बना लेना है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास बिंदु कौन कौन से हैं, पहला बिंदु है दो कोमा तीन, देखो ये रहा, ठीक है, और दूसरा है तीन कोमा दो, ये रहा। चलो पहले दो कोमा तीन का मतलब क्या है, x दो वाई तीन है, तो यहाँ पे x पे दो y पे तीन कहाँ आएगा, x पे दो y पे तीन, बहुत ध्यान से बनाना थोड़ा, ठीक है, यहाँ पर आएगा x पे दो y पे तीन, थोड़ा और आगे, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, मतलब x पे देखोगे तो दो आना चाहिए, y पे देखोगे तो तीन आना चाहिए, ठीक है। अगला क्या है, x तीन y दो, यानी इस बार x तीन होना चाहिए और y दो, यानी कि x तीन y दो, यहाँ पे अगर हम देखें एक बार, ठीक है, तो x तीन y दो, ठीक है, यानी कि ये यहाँ कहीं आएगा, ठीक है। देखो पहला बिंदु क्या था, x दो था y तीन था, नीचे वाला क्या है, x तीन है y दो है, ठीक है, हमने बना दिया। अब इनसे गुजरती हुई एक रेखा बनानी है ना, तो हम क्या करेंगे, इनसे गुजरती हुई एक रेखा बनाएंगे। ये हमने बना दी जो इन बिंदुओं से गुजर रही है, ठीक है। अब क्या बोला गया था हमसे इसके बाद, इसके बाद हमसे बोला गया था कि उन बिंदुओं के निर्देशांक लिखने हैं जहां पर ये x अक्ष को प्रतिच्छेद करे और y को प्रतिच्छेद करे। तो देखो x पे कहाँ पे प्रतिच्छेद कर रही है, यहाँ पे पाँच आया, यानी पाँच कोमा जीरो पे, तो हम बोलेंगे यह है पाँच कोमा जीरो पर x अक्ष को, x अक्ष को प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, प्रतिच्छेद करती है। चलो ठीक है, ये होगी पहली बात। दूसरी बात ये y को कहाँ पे प्रतिच्छेद करती है, चलो पीले से लिख देता हूँ मैं। Y को देखो कहाँ पे प्रतिच्छेद करती है, ये रहा अपना y अक्ष, y अक्ष को यहाँ पर कर रही है। Y पहले क्या लिखना होता है, x फिर y, तो इस बिंदु के लिए x कितना है, जीरो, क्योंकि जो y अक्ष पे होगा उसके लिए x zero होगा और y कितना है, पाँच। तो हम बोलेंगे यह है एक्स जीरो वाई पाँच, ठीक है ना, एक्स जीरो वाई पाँच यानी जीरो कोमा पाँच पर, ठीक है, वाई अक्ष, इसके आगे लिख लेना को प्रतिच्छेद करती है, ठीक है ना, यानी वाई अक्ष को ये जीरो कोमा पाँच पे और एक्स अक्ष को ये पाँच कोमा जीरो पे प्रतिच्छेद करती है। ये हो गया दूसरा प्रश्न। तीसरे की बात करते हैं, ठीक है। तीसरा देखो क्या है, इसमें बोला गया है आलेख में बनाई गई आकृतियों में प्रत्येक के शीर्षों के निर्देशांक लिखिए, ठीक है। तो भाई जितने भी यहाँ पे आपको शीर्ष नजर आ रहे हैं सबके निर्देशांक लिखने हैं। शुरुआत करते हैं ओ से। देखो ओ ए बी सी, ये एक आकृति है, इसमें शीर्ष मतलब कोने कौन कौन से हैं, ओ है, ए है, बी है और सी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ओ ए बी सी इन सबके निर्देशांक लिखेंगे। ओ तो मूल बिंदु है तो जीरो कोमा जीरो होता है, जहाँ पे एक्स अक्ष और वाई अक्ष काटते हैं उसे मूल बिंदु बोला जाता है, और इसके निर्देशांक होते हैं जीरो कोमा जीरो। तो ये हो गया। फिर अगर मैं बात करूं ए की, तो ए के लिए पहले एक्स देखोगे फिर वाई देखोगे, है ना। आ, इसको मिटा देता हूँ एक बार। देखो ए जो है ये तो एक्स अक्ष पे ही स्थित है, तो एक्स कितना हो गया इसके लिए, कितना नजर आ रहा है, दो, तो एक्स हो गया दो, वाई होगा जीरो। वाई जीरो क्यों होगा, क्योंकि जो भी बिंदु इस एक्स अक्ष पे आएगा उसके लिए वाई जीरो होता है, तो एक्स अक्ष पे वाई जीरो होता है और वाई अक्ष पे एक्स जीरो होता है, आपको ये याद रखना है। चलो ये हो गया। अब क्या है, ठीक है, बी की बात करते हैं। ये रहा बी, तो बी के लिए एक्स देखो कितना है, दो, पहले एक्स लिखना होता है, फिर वाई देखो कितना है, तीन, फिर वाई लिखना होता है, ठीक है। तो बी का काम खत्म। अब बात करें अगर सी की, तो पहले याद रखना, पहले हमेशा आपको एक्स खोजना है फिर वाई निर्देशांक खोजना है। तो सी के लिए एक्स क्या होगा, जीरो। क्यों होगा, क्योंकि वाई अक्ष पे है, वाई अक्ष पे एक्स जीरो होता है, ठीक है। फिर वाई, वाई तो खुद ही कितना है, तीन, ठीक है। तो ये पहली जो आकृति थी ओ ए बी सी, इसके हमने निर्देशांक लिख दिए, ठीक है, आपको समझ में आ गए होंगे। अब जगह नहीं है इसलिए मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। अब देखो आप वीडियो रोक के स्क्रीनशॉट लेना। अब पी क्यू आर एस की बात करते हैं, यहाँ पी, यहाँ क्यू, यहाँ आर, यहाँ एस, ठीक है। पी की बात करते हैं, पी पे आओ, पी पे देखो, ठीक है, ये रहा पी। पहले एक्स देखना होता है तो पी के लिए एक्स कितना है, चार, और पी के लिए वाई कितना है, तीन। तो पी के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, चार कोमा तीन, चार कोमा तीन, मतलब एक्स चार वाई तीन, ठीक है। तो पी वाली बात समझ में आ गई। आगे चलते हैं अब क्यू की बात करें तो यहाँ पे x देखना है पहले, पहले हमेशा x देखना है छः, फिर y देखना है एक, ठीक है। तो इसके लिए निर्देशांक कितने हो गए, x छः y एक। इसी तरह से r की बात कर लेते हैं, r आ जाओ, ये रहा, x देखो कितना है छः, y देखो कितना है पाँच, तो छः कोमा पाँच हो गया। इसी तरह से s की बात करते हैं, ये रहा s, x देखो कितना है चार, y देखो कितना है सात, तो ये हो गया चार कोमा सात, ठीक है। इसी तरह से L के M इनके आप खुद लिख सकते हो आप, ठीक है ना, आपको समझ में आ गया होगा। तो अब बाकी के आप खुद लिख लेना जो बच गए हैं, ठीक है। तो ये था हमारा तीसरा। अब बात करते हैं चौथे प्रश्न की, ठीक है। यहाँ पर देखो ये क्या है, ये है चौथा प्रश्न, ठीक। इसकी बात करते हैं, इसमें क्या बोला गया देखो, इसमें बोला गया निम्न कथनों में से कौन सा सत्य है और कौन सा असत्य है, असत्य को ठीक कीजिए, ठीक है। ये चीज़ हमें करनी है। चलो कैसे करेंगे देखो, यहाँ पे पहला जो बिंदु इसमें बोला गया है कोई बिंदु जिसका x निर्देशांक शून्य है तथा y निर्देशांक शून्यतर है, y अक्ष पर स्थित होता है। क्या मतलब हुआ कि जो बिंदु है उसमें देखो कोई भी बिंदु होगा पहले हम x दिखाएंगे फिर y दिखाएंगे। इन्होंने कहा कि x जो है वो शून्य है, ठीक है, यानी x की जगह क्या लिख दो, शून्य। जो y है वो शून्य के अलावा कुछ भी हो सकता है, शून्यतर मतलब शून्य के अलावा कुछ भी है। तो देखो x अगर जीरो हो और y zero नहीं है तो पक्की बात है क्या, ये y अक्ष पे ही रहा होगा। इन्होंने भी क्या बोला कि ये y अक्ष पे है। अभी मैं जब पीछे सवाल करा रहा था तब भी मैं आपको बता रहा था कि कोई बिंदु, ठीक है, जिसका x निर्देशांक शून्य होगा, ठीक है, तो पक्की बात क्या है कि वो y अक्ष पे रहा होगा, ठीक है ना, ये y शून्य नहीं है। तो ये तो इन्होंने ठीक लिखा है, ठीक है, ये इन्होंने ठीक लिखा है। तो हम बोलेंगे कि भाई जो पहला पार्ट है ये तो सत्य है, ठीक है, पहला क्या है, पहला तो सत्य है। दूसरे की बात करें तो यहाँ पे क्या बोला गया है, कोई बिंदु जिसका y निर्देशांक शून्य है तथा x निर्देशांक पाँच है, y अक्ष पे स्थित होगा। क्या मतलब हुआ इसका, देखो y निर्देशांक शून्य है और x पाँच, पहले तो x लिखते हैं और y शून्य है। इन्होंने कहा ये किस पे है, ये y पे है, जबकि गलत लिख दिया। ये असलियत में किस पे है, ये x पे है, क्योंकि y अगर शून्य है और x शून्य नहीं है तो जो शून्य नहीं है उस अक्ष पे होता है। शून्य कौन नहीं है, x, यानी ये किस अक्ष पे होना चाहिए, x अक्ष पे होना चाहिए। जबकि इन्होंने क्या कहा कि ये y अक्ष पे है, तो हम बोलेंगे ये असत्य बोल रहे हैं, ठीक है, यानी कि यहाँ पर, ठीक है, ये सही नहीं है, ये क्या है, ये असत्य है।
सही करके कैसे लिखोगे? सही करके लिखोगे कि कोई बिंदु जिसका y निर्देशांक शून्य है, x निर्देशांक पाँच है, यहाँ पे y अक्ष की जगह बस x अक्ष लिख देना, ये सही हो जाएगा। ठीक है, अगली बात करते हैं तीसरे की। मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो कोमा जीरो है, तो यार ये तो ठीक ही है, अभी बताया था। मूल बिंदु यहाँ पे x और y axis काटते हैं, इसके निशान कितने होते हैं? शून्य कोमा शून्य, तो ये सत्य है। ठीक है, यहाँ पे आप लिख देना, लिख लेना कि ये क्या है, सत्य है। तो भाई इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स।